News room live sponsored by Chandragupta academy top floor Rama Govind palace Rewa.
नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है। प्रदेश की दिन भर की चार बड़ी खबरों के साथ आपके बीच हाजिर हुए हैं। सबसे पहले Madhya Pradesh की बड़ी खबर। Madhya Pradesh में कोरोना के सभी प्रतिबंध अब हट चुके हैं। शादी में मेहमानों की लिमिट खत्म हो चुकी है। 100 प्रतिशत क्षमता के साथ स्कूल कॉलेज शुरू किए जाएंगे अब, और साथ ही नाइट कर्फ्यू भी आज रात से हटा दिया जाएगा। शादी में मैरिज गार्डन हॉल में पूरी क्षमता के साथ मेहमान बुला सकेंगे, ये बड़ी राहत Madhya Pradesh सरकार ने दी है। रात 11 बजे से सुबह 9 बजे तक लागू नाइट कर्फ्यू भी खत्म कर दिया गया है। Cinema hall, swimming pool, gym, yoga centre, restaurant, club 100 फीसदी क्षमता के साथ खुल सकेंगे। मेलों का आयोजन भी हो सकेगा। Madhya Pradesh में कोरोना की दूसरी लहर के दौरान लागू किए गए सभी प्रतिबंध अब राज्य सरकार ने हटा लिए हैं। मेहमानों की संख्या और तमाम जो रियायतें पहले मिलनी थी, जिसकी लगातार मांग हो रही थी, अब जाकर सरकार ये तमाम रियायतें दे रही है। School, college, restaurant, swimming pool, cinema घर सबको 100 फीसदी क्षमता के साथ खोलने के आदेश जारी कर दिए गए हैं। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने बुधवार को सभी प्रतिबंध हटाने के आदेश दिए। ये आज से ही लागू हो जाएंगे। बड़ी बात है क्योंकि जिस तरह से व्यापार के दृष्टिकोण से देखा गया था कि तमाम नुकसान उठा रहे थे व्यापारी और लगातार ये मांग कर रहे थे। वैक्सीनेशन पर जोर दे रही है सरकार और सबसे ये अपील कर रही है कि वैक्सीनेशन जल्द से जल्द कराएं। और बड़ी बात ये देखी गई कि लोग फर्स्ट डोज के बाद सेकेंड डोज लगवाने में जिस तरह की ढिलाई कर रहे थे, देरी कर रहे थे, उसको लेकर सरकार चिंतित थी। वहीं रात 11 बजे से सुबह 6 बजे तक का जो नाइट कर्फ्यू था वो भी हटा लिया गया। तमाम रियायतें मिल चुकी हैं। शादियों का सीजन शुरू हो रहा है, जिसके साथ ही सरकार ने जब ये रियायतें दी तो कहीं ना कहीं आम लोगों में ये राहत की बात है। सरकार ने तमाम छूट, राजनीतिक, सामाजिक कार्यक्रम, सांस्कृतिक कार्यक्रम, धार्मिक आयोजन सब पर पूरी क्षमता के साथ अब कर सकेंगे, लेकिन सावधानी अब भी बेहद जरूरी है और जो सरकार लगातार आपसे यही अपील करती है। दूसरी खबर की ओर बढ़ रहे हैं। दूसरी खबर है, रिटायर्ड फौजी हनी ट्रैप का शिकार हुए हैं। अनजान नंबर से कॉल कर अश्लील चैटिंग की गई और स्क्रीनशॉट दिखाकर ब्लैकमेल कर लाखों रुपए ऐंठे गए। पूरा मामला ग्वालियर का है, जहां पर व्हाट्सएप पर युवती ने अश्लील चैट की, उसे स्क्रीनशॉट दिखाकर ब्लैकमेल करने लगी। इसके बाद रिटायर्ड फौजी से एक लाख बीस हजार रुपए ऐंठ लिए गए। युवती ब्लैकमेल की दूसरी किस्त लेने आई तो पुलिस ने गिरोह की सरगना महिला विनीता, उसके दो साथियों अनुराग भारद्वाज और अनुराग सिंह को गिरफ्तार कर लिया है। गोला का मंदिर पिंटो पार्क निवासी इकसठ वर्षीय बुजुर्ग हैं जो रिटायर्ड फौजी हैं, जिनके साथ ये हनी ट्रैप का मामला हुआ। मोबाइल पर अनजान नंबर से कॉल आया, व्हाट्सएप पर चैट हुई और उसके बाद व्हाट्सएप चैटिंग के बाद कुछ दिन बाद अश्लील चैट शुरू हो गई, वीडियो कॉलिंग होने लगी, जिसके बाद उन्होंने भी रिप्लाई किया। उसके बाद स्क्रीनशॉट लेकर ये ठगी की गई और जब दोबारा दूसरी किस्त लेने युवती और वो तमाम वो जो सर गैंग थी वो जब पहुंची तो उसे पुलिस ने धर दबोचा है। तो ये Madhya Pradesh की दूसरी बड़ी खबर थी। तीसरी खबर की ओर बढ़ रहे हैं। तीसरी खबर है पशु के साथ क्रूरता, अमानवीयता, इस तरह की खबरें लगातार Madhya Pradesh से भी आती रही और अब फिर से एक बार गुना में गाय के शवों से अमानवीयता की खबर आई। तीन मृत गायों को नगर परिषद के ट्रैक्टर के पीछे बांधकर दो किलोमीटर तक घसीटा गया। सीएमओ ने नोटिस थमाया है और ये पूरा मामला है गुने, गुना के कुंभराज इलाके में मृत गायों को अमानवीय अमानवीय तरीके से नगर परिषद के ट्रैक्टर के पीछे रस्सी से बांधकर घसीटा गया। इस घटना का वीडियो भी सोशल मीडिया पर अब वायरल हो रहा है। वीडियो में तीन मृत गायों को ट्रैक्टर के पीछे बांधकर घसीटा जा रहा है। जैसे ही मामला सामने आया तो नगर परिषद कुंभराज के अधिकारी हरकत में आए और एक कर्मचारी को नोटिस दे दिया। स्थानीय लोगों ने इस घटना पर नाराजगी जाहिर की है। गौवंश की रक्षा के लिए तमाम सरकारी कवायदें होती हैं और जब गौवंश मृत होते हैं और इस तरह का जब अमानवीय चेहरा प्रशासनिक तंत्र का तंत्र का, सरकार का निकलकर सामने आता है, यानी सरकारी कर्मचारियों का निकलकर सामने आता है, तो कई तरह के सवाल खड़े होते हैं कि आखिर ये लोग इतने संवेदनहीन क्यों हो जाते हैं, इस तरह की परिस्थितियां आखिर क्यों निर्मित हो जाती हैं। अब बात करते हैं तीसरी खबर की। तीसरी खबर है आ, सीधे तौर पर आज जब राजनाथ सिंह पहुंचे थे, राजनाथ सिंह मां पीताम्बरा दर्शन के लिए पहुंचे थे, वहां पर माथा टेका। यूपी के श्रम राज्य मंत्री और झांसी विधायक को गेट पर रोक दिया गया। दतिया का यह पूरा मामला है। Madhya Pradesh के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा उनके साथ थे। मां पीताम्बरा माता के दर्शन करने पहुंचे थे दतिया। राजनाथ सिंह करीब 28 मिनट तक मंदिर में रहे। सिंह ने राष्ट्र रक्षा के लिए 10 मिनट तक वहां पर पूजा अर्चना की। सुरक्षा की दृष्टि से उत्तर प्रदेश के श्रम मंत्री, झांसी के विधायक, झांसी के सदर से विधायक रवि शर्मा, श्रम राज्य मंत्री मनोहर लाल मुन्नू कोरी को मंदिर के अंदर जाने से मना कर दिया गया, रोक दिया गया। इसके पहले वो ग्वालियर एयरपोर्ट पर विशेष विमान से आए थे। यहां से हेलीकॉप्टर से झांसी में आयोजित आज़ादी का अमृत महोत्सव 2021 में तीन दिवसीय राष्ट्र रक्षा समर्पण पर्व पर शामिल होने आए। कार से दतिया पहुंचे। दतिया में मां पीताम्बरा के दर्शन किए और ये पूरा जिस तरह से कार्यक्रम रहा राजनाथ सिंह का, उसके बाद वहाँ पर पूजा पाठ की। वहाँ पर Madhya Pradesh के गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा भी उनके साथ थे और कहीं ना कहीं देश की सुरक्षा और तमाम चीज़ों को लेकर उन्होंने प्रार्थना की। तो ये थी प्रदेश के दिन भर की चार बड़ी खबरें। ऐसी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए Vindhya टाइम्स के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
News room live sponsored by Chandragupta Academy, top floor, Rama.